Hello my lovely mommies, welcome back to my channel, happy preggy mommy So, welcome to pregnancy week 18 क्या क्या changes आएगा आपके अंदर, development कहां तक पोँचे है आपके बेबी के अंदर आपका pregnancy healthy रहे और आपके बेबी healthily grow करे उसके उपर कुछ important tips मैं आज इसी वीडियो में share करने वाली हूँ और अगर आप लोग पहली बार हमारे चैनल पर आया है तो जरूर चैनल को like, share and subscribe करना वीडियो को share करना आपके friends and relatives के बीच में तक कि pregnancy awareness बनी रहे So, without any ado, let's get started with the video सबसे पहले discuss कर लेते हैं बेबी का development कहां तक पोँचा है देखिए, बेबी का weight pregnancy week 18 में आके 190 से लेकर 200 gram तक हो चुका है अगर हम physical development की बात करें तो बेबी के जो physical organs है वो बहुत ही अच्छे से develop हो चुका है हां जी, growth तो उसका हो रहा है बट इसी हफते में जो new development होगा वो है nervous system का development है week 18 में आकर nerve के ऊपर एक cover बनता है जिसको हम myceline बोलते हैं यह हमारे reflex action में काम आता है यानि कि अगर आप बहुत गरम चीज़ पे हाथ लगा रहे हो तो तूरत अपके brain को message चला जाता है या तो अगर आप बहुत ठंडी चीज में हाथ लगा रहे हो, बहुत ठंडा लग रहा है, आपको हट हुआ है, आपका पैर कट गया, तो तूरत ये जो मैसेज हमारे ब्रेन पे चला जाता है, हम जल्दी से हाथ हटा लेते हैं, इसको reflex action बोलते हैं, तो ये action हम तभी कर पाते ह है, जब हमारा nervous system strongly grow करता है, और उसके उपर ये micelline नाम का cover ग्रो करता है, तो हाँ जी, इसी हाफते में बेबी का ये जो nervous system का development है, ये होना शुरू हो गया है, जो मॉमीज वेट कर रहे हैं काफी टाइम से की बेबी का movement कब होगा, मेरे कीस में 3.5 मांथ से मैं अपने बेब मॉमी होते हैं, वो किक्स नहीं फिल कर पाते हैं, प्रेगनेंसी वीक 18 में हर मॉमी किक्स फिल करना शुरू कर देते हैं, अगर अब फिर भी नहीं फिल कर पा रहे हो, टेंशन मत लीजिए, यूवेसजी करवा लीजिए, अगर अपका बेबी हेल्दी है, मॉवमेंट अच् सकता है, वो है धकाराना, आसिडिटी हो जाना, खटा धकर जो की बहुत अन्प्लेजन लगता है, वो शुरू हो जाएगा, इसलिए जयताता टाइम हम प्रेस्क्राइब करते हैं, कि 30 मिनिट्स आप वाक कर लीजिए, सीधे रास्ते पे, आपको उच्छाई पे नहीं चरना है, स्टेर्स जितना कम हो सके अब चरिए, बट जो प्लेन रास्ता है, आप अपके रूफ पे भी वाक कर सकते हो, 30 मिनिट्स नॉर्मल वाकिंग, इस मस्ट प्रम प्रेगनेंसी विक 18, और धिकत जो मॉमी फेस करते हैं, वो है यूरिन अपने आप पास हो जाना, जैसी अब स्नीज कर रहे हो, कफिंग हो रहा है, तो कुछ औरते मुझे क्वेशन करते हैं, कि माम यूरिन पास हो रहा है, कि ये नॉर्मल है, जी हाँ, आपका अभी कंट्रोल ब्लाडर के उपर से हट चुका है, आपके यूट्रिस के प्रेशर है, वो ब्लाडर के उपर बहुत ही जो साल के तर्टाएम से जितना हो, के तक आपको पिणा हो रहा है कि को कोकोनट वोर्टर पीजिए, इससे आपके जो यूट्याइए का प्रोब्लम हो भी कम होगा, उसके साथ साथ जो वजायने में पीज बैलंस होता है, वो भी मैंटन होता है, क्योंकि पीज के जिदिक ज्या मैंने पिछले के कुछ वीडियो में भी बताई थी कि हमारे बॉड़ी प्रेगनेंसी के टाइम प्रोजेस्टरन हॉर्मोन प्रोडियूस करता है और वही हॉर्मोन हमारे वजाइन को एक प्रोटेक्टिव मेकनिजम के तौर पे सपोर्ट देता है वाइट डिस्चर्ज फ्लो क करके ताकि इन्फेक्शन बेवी तक ना पहुच पाए और प्रीमैचुर डेलिवरी ना हो थर्ड जिस प्रॉब्लम के बारे में मैं डिस्कस करूंगी प्रेगनेंसी वीक 18 में आ सकता है वह हाथ पैर में बहुत ज़्यादा क्रैंपिंग होना कमर में क्रैंपिंग होना हीच लगना यह प्रॉब्लम प्रेगनेंसी वीक 18 से शुरू हो जाता है अगर आपको ऐसा हो रहा है तो आप अपने फूट के नीचे पीलो रखिए दोनों पैर के बीच में पीलो रखिए नीच को बेंट करके लेटिये सर के नीचे पीलो लगिए और जितना हो सके वीटमि बेच खाते हैं चिकेन मंटन अंडा खाते हैं तो भी बहुत अच्छे से आपके शरी में वीटमिन बीटियोल जाने का चांस रहता है बटर ट्राइ कीजिए जो भी कुकिंग आप खाते हो प्रेगनेंसी के टाइम में वह ज्यादा स्पाइसी ना हो उससे बच्चे का नुक हो रहा है तो भी इस ओलो के याद राखना है जितना कम सिम्टम होता है उतना हेल्दी प्रेगनेंसी होता है तो डाइने की बिल्कुल जोड़त नहीं है प्रेगनेंसी को एंजाए कीजिए हैपी प्रेगनेंसी